अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ बिल्कुल एकदम नया नाश्ता। आज से पहले आपने ये नाश्ता बिल्कुल भी नहीं ना खाया होगा ना देखा होगा। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस नाश्ते के लिए हम बनाते हैं स्टफिंग। तो स्टफिंग के लिए सबसे पहले पैन में मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है। उसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा आधा चम्मच ज़ीरा, दो लाल मिर्च, आधा चम्मच साबुत खड़ा धनिया। इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो गया है तो अभी मैं इसमें डाल दूँगी यहाँ पे चार पाँच कलियाँ लहसुन की मैंने बारीक बारीक चॉप कर ली हैं। तो उसके बाद में डाल दूँगी एक प्याज, साथ में दो हरी मिर्च। तो अभी एक मिनट के लिए इसको थोड़ा सा हम फ्राई कर लेंगे सारी चीज़ों को। गैस का फ्लेम हमें एकदम मीडियम रखना है। अभी यहाँ पे मैं डाल दूँगी सौ ग्राम मटर। तो मटर को मैंने यहाँ पे बॉयल कर लिया था। आप फ्रोज़न मटर भी ले सकते हो या मटर को थोड़ा सा गर्म पानी में डाल के रख सकते हो, क्योंकि उसको थोड़ा सा गलने में टाइम लगता है तो इस टाइम पे मुझे ज़्यादा नहीं पकाना है इसको। तो इसीलिए मैंने पहले से ही उबाल लिया है। तो इसमें हमने डाल दिए हैं कुछ मसाले, एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो ये मसाले हम अच्छे से डाल के इसको भून लेंगे एक दो मिनट के लिए। अभी इसके साथ में हमें डालने हैं आलू। तो चार आलूओं को मैंने पहले से ही उबाल के रख लिया है। अगर मैं आलू उबालना दिखाती तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता, इसीलिए मैंने पहले ही आलूओं को उबाल के रख लिया है यहाँ पे। अभी अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक करना और चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया है। अभी इस स्टफिंग को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसमें मैं यहाँ पे डालूँगी, ऐड करूँगी एक चम्मच चाट मसाला। तो चाट मसाला अगर आपके पास नहीं है तो आप उसकी जगह पे अमचूर पाउडर डाल सकते हो। तो यहाँ पे इस टाइम पे एक चम्मच हम इसमें डालेंगे ये। और इसके साथ में मैं यहाँ पे डाल दूँगी हरा धनिया। तो काफ़ी सारा मैं इसमें हरा धनिया डाल दूँगी और इसको और ज़्यादा बढ़िया सा टेस्ट देने के लिए इसमें मैं एक नींबू का रस डाल दूँगी। तो बस आप यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हो कि स्टफिंग हमारी कितनी बढ़िया टेस्टी चटपटी बनके तैयार हुई है। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो बस अभी स्टफिंग यहाँ पे हमारी बनके तैयार है। अभी गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे ऑफ़ कर दिया है और अभी हम इसको एक साइड रखेंगे। जब तक स्टफिंग हमारी ठंडी होती है थोड़ी सी, तब तक हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए, मैंने सात आठ ब्रेड ले लिए हैं। तो अभी इस ब्रेड को सारों को हटा देंगे और एक ब्रेड रखेंगे यहाँ पे। तो अभी हम ये देखिए, कोई भी इस तरह की कटोरी ले लेंगे तो उससे हम इसको कट कर लेंगे। तो ये कटोरी यहाँ पे देखिए बड़े साइज़ की है, इससे छोटे साइज़ की कटोरी लेनी है मैंने, जो बिल्कुल ब्रेड के ऊपर एकदम फिट हो जाए। तो ये छोटे साइज़ की मैंने कटोरी ले ली है और अभी इससे हम इसको कट कर लेंगे। गोल सर्कल निकालना है हमें इससे। तो बस इस तरह से मैं इसको कट कर लूँगी। ये देखिए।
तो यहाँ पे मैंने इसको कट कर लिया है। और जो हमारे ये बचे हुए हैं, ये देखिए चारों तरफ का, इसको भी हमें फेंकना नहीं है। इसी रेसिपी में हम इसका भी यूज़ करेंगे, क्योंकि इसका हम ब्रेड क्रम्स बना के तैयार करेंगे। तो इसको एक साइड रख लेंगे और बाकी के यहाँ पे मैं सारे इसी तरह से कट कर लूँगी। ये देखिए बीच में रखना है हमें बिल्कुल, जिससे बीच बीच का भाग आए इसमें और किनारे ना आए। तो मैंने यहाँ पे सारा कट कर लिया है, आप देख सकते हो। अभी इस सबको मैं हटा दूंगी और एक स्लाइस ले लूँगी। तो ये देखिए इस तरह का आप कोई भी रिंग ले लीजिए। अगर आपके पास रिंग नहीं है तो कोई छोटे मुंह का गिलास होगा, कटोरी होगी, तो बस इस तरह से हमें इसको बीच से कट करना है। इसको मैं अभी एक साइड रख दूंगी और दूसरा वाला पीस हम रखेंगे स्लाइस ब्रेड की। उसके ऊपर यहाँ पे मैं एक से डेढ़ चम्मच भर के स्टफिंग रख लूँगी इसके ऊपर और अच्छे से किनारों तक फैला दूंगी। तो अभी यहाँ पे हमें बीच में सेंटर में थोड़ी सी जगह खाली करनी है, ये देखिए, और साइड साइड कर देंगे हम इसको, अच्छे से सेट कर देंगे। तो अभी जो रिंग से हमने ये काटा था, अभी उसी रिंग को हम यहाँ पे रखेंगे, ये देखिए, और बीच में से इसको कट कर देंगे यहाँ पे। तो बस अभी मैं इसको निकाल दूंगी और ये देखिए इसको हम अच्छे से ऊपर की स्टफिंग अच्छे से हाथ से सेट कर लेंगे और इसे हम निकाल देंगे बीच से कट करके। तो ये देखिए अच्छे से इसको हाथ से हमें सेट कर देना है बढ़िया से, जिससे इसके ऊपर स्लाइस के चिपक जाए स्टफिंग बढ़िया से। तो बस अभी दूसरा वाला पीस उठाएंगे हम और वो इसके ऊपर से रख देंगे। ये देखिए कितना बढ़िया सा यहाँ पे हमारा नाश्ता बनके तैयार होगा। फ्रेंड्स, आपने आज से पहले कभी नहीं देखा होगा इस तरह का नाश्ता, बिल्कुल एकदम यूनिक है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और अभी रमज़ान चल रहे हैं तो बिल्कुल एकदम नया नया snacks खाने का मन करता है चटपटा शाम को इफ्तारी में, तो आप इसको बनाइए। तो बस मैं एक और आपको बताती हूँ कि किस तरह से, ये देखिए बीच से हमें खाली करना है, यहाँ जगह थोड़ी सी बनानी है रिंग के लिए। तो बस इस तरह से हम कट कर लेंगे, ये देखिए। और बस एक और इसी तरह से हमें कट कर लेना है यहाँ पे बीच में रख के। तो ये देखिए बस इसको भी निकाल देंगे हम। तो ये सारा मैं इसी तरह से बना के तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारा नाश्ता हमने इसी तरह के बना के रख लिया है। अभी चलते हैं इसको फ्राई करने के लिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो हमने यहाँ पे इसके कॉर्नर कट किए थे और बीच से ये कट किया हुआ है, तो इसका हम सारे का ब्रेड क्रम्स बना के तैयार करेंगे। इसको फेंकना नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि इसी रेसिपी में हमें इसको यूज़ करना है। तो इस ब्रेड क्रम्स से आप बहुत सारी चीज़ें बना सकते हो। ये बहुत snacks में काम आता है। ब्रेड क्रम्स आप बना के रख लीजिए, जब भी कुछ ब्रेड का बनाते हो तो आप इस तरह से ब्रेड क्रम्स बना के रखिए और आप snacks में इसको यूज़ कर सकते हो। बहुत snacks बन के तैयार होते हैं इससे, ब्रेड क्रम्स से। तो ये देखिए यहाँ पे सारा ब्रेड क्रम्स बन के तैयार है।
तो चलिए बस अभी इसको भी एक साइड रख देते हैं और अभी हम बना के बनाते हैं थोड़ा सा मैदा का घोल। तो दो चम्मच यहाँ पे मैंने मैदा ले ली है, उसमें थोड़ा सा हम एक चुटकी नमक डालेंगे और पानी डाल के इसका एक पतला सा घोल बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ पे बिल्कुल थोड़ी सी हमें दो चम्मच मैदा चाहिए। तो बस अभी ये देखिए पानी डाल के इसका एकदम बिल्कुल पतला घोल बना लेना है। ये देखिए तो घोल बन के यहाँ पे हमारा तैयार है। अभी गैस के ऊपर एक पैन रख दिया है मैंने और उसमें तेल डाल दिया है। तो अभी तेल को गर्म होने देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक इस तरह से हमें उठाना है ये डोनट, आप इसको ब्रेड डोनट बोल सकते हो। तो बस इस तरह से उठाएँगे हम और ब्रेड क्रम्स में रख देंगे और ऊपर से इस तरह से हमें इसके ऊपर ब्रेड क्रम्स लगाना है। इससे हमारा नाश्ता बहुत ज़्यादा ये डोनट क्रिस्पी बनेंगे, बहुत ज़्यादा कुरकुरे बनेंगे। तो बस सारे के ऊपर इस तरह से अच्छे से सेट कर दिया है और सारा मैं इसी तरह से पहले एक बार बना के रख लूँगी। तो तेल यहाँ पे हमारा गर्म हो चुका है। तो ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं रखना है हमें यहाँ पे, गैस का फ्लेम एकदम मीडियम रखना है, जिससे हमारा नाश्ता अच्छे से बढ़िया से क्रिस्पी और कुरकुरा बने। तो बस दो डाल दिए हैं मैंने इसमें एक बार में और थोड़ी देर इस तरह से हम इसको हल्का हल्का सा घुमाते रहेंगे और एक मिनट के बाद में मैं दूसरी साइड से चेंज कर दूँगी। फ्रेंड्स, मैं आपको एक बार फिर से याद दिला देती हूँ कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट्स करके भी बताया कीजिए कि आपको रेसिपी कैसी लगती है और मेरे चैनल को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। तो बस यहाँ पे हमारे दोनों तरफ से मैंने अच्छे से इसको फ्राई कर लिया है। अभी मैं इसको बाहर निकाल लेती हूँ। तो सारा नाश्ता बस मैं यहाँ पे इसी तरह से फ्राई कर लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अभी सबसे पहले हम यहाँ पे टोमेटो केचप और हरी चटनी के साथ में इसको सर्व करेंगे। तो कितना बढ़िया सा आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत ही टेस्टी सा कुरकुरा नाश्ता बनके तैयार हुआ है। ये देखिए फ्रेंड्स, आपको देखने से ही पता चल रहा होगा। तो आप भी इस रमज़ान में इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ज़्यादा बच्चों और बड़ों को सभी को बहुत पसंद आएगा और बिल्कुल एकदम नया, एकदम यूनिक नाश्ता है। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।